जैहिन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त के भी और डेली करेंट अफेर्स के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो आज की डेट है 2 अक्टूबर और 2 अक्टूबर का दिन हमारे इतिहास के दिश्टकोंट से काफी ज़्यादा महत्पूर्ण है क्योंकि इसी दिन हमारे राष्ट्पिता महात्मा गाधी जी का जन्म हुआ था और इसी लिए आप सभी को राष्ट्पिता महात्मा गाधी जी के जन्म की बहुत बहुत सुपकाम न है इसके अलावा कमेंट में आपको बताना है कि गाधी जी के साथ साथ और हमारे भारत के किस महापुरुस का जन्म दिवस दो अक्टूबर के दिन होता है तो चलिए पहले हम लोग कल जो मैंने आपसे प्रशन पोचे थे उनके उत्तर जान लेते हैं पहला प्रशन था कि टेस्ट क्रिकट में सबसे तेज सतक का रिकॉर्ड किस खिलाडी के नाम पर है तो ये खिलाडी है आपके ब्रेंडन मैकलन जो की न्यूजी लेंड देश के खिलाडी है और इन्होंने आश्टेलिया के ब्रुद्ध मैच में सबसे तेज सौरन बनाए थे तो इसलिए इनही के नाम पर ये रिकॉर्ड है पिचर सब्द का प्रियोग किस खिल के लिए किया जाता है तो पिचर सब्द का जो प्रियोग है ये किया जाता है बेसबॉल के लिए और जब भी बेसबॉल का नाम आए तो आपको ध्यान रखना है कि ये अमेरिका का राष्टिये खेल है SMS यानि कि Short Message Service ये इसका पूरा नाम है आजनिक लॉन टेनिस की बात करते हैं तो इस खेल की सुरुवात 1873 में कहां पर हुई थी इंग्लैंड में हुई थी तो ये आपको ध्यार रखना है और जो हमारा पहला ग्यान पर पुरस्कार है ये दिया गया था G.E.S. कुरूब जी को और आपको ये भी दिया रखना है कि G.E.S. कुरूब जी मले आलम महासा के कभी थे जिनको पहली बार ये पुरस्कार मिला था आप मेंसे कई सारे लोगों के मन में ये भी हो सकता है सवाल आए कि ये जो मैं प्रशन पोचता हूँ ये प्रशन कहा के होते है तो मैं आपको एक बार फर से बता दू कि ये सारे RRB NTVC के जो एकजाम होए थे 2016 में उनहीं से मैं प्रशनों को यहां पर सामिल करता हूँ ऐसा नहीं है कि इन प्रशनों को मैं स्वैम बनाता हूँ और मुझे ये भी पता है कि इन में से बहुत सारे प्रशन ऐसे होते है जिनकी उत्तर आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होते है लेकिन फिर भी मैं प्रशनों को इसलिए सामिल करता हूँ कि अगर आप ढंक से पढ़ने वाले होंगे तो इन प्रशनों के लिए Google करेंगे Google से आप उत्तर को सर्च करेंगे सर्च करके आप या तो लिखेंगे या फिर आप कहीं पर नोट करेंगे और इससे आपकी जो बौधिक छमता है वहां काफी ज़्यादा बाढ़ती है यानि कि चीजों को खोजने की आपके सक्ति बढ़ती है और इस प्रकार से जब आप चीजों को खोज करके लिखते हैं तो फिर आप उसको लंबे समय तो याद रख पाते हैं तो मेरी कोशिस यह है कि आप लोग थोड़ा सा इनोवेटिव बने थोड़ा सा आप खुश से भी सोथ किया करें जिससे आप सोयम को बहतर बना सके बाकि इस वीडियो की जो PDF है वह आपको मिल जाएगी तेली ग्राम पर आपको सर्च करना है केवी गुरुजी या फिर केवी गुरुजी.in के उपर भी आपको PDF मिला करेगी लेकिन वहाँ पर मिलेगी इसके बारे में कोई आइडिया भी नहीं है और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ सेर भी जरूर किया करें हाँ तो चलिए अब हम लोग आज का पहला प्रशन देखते हैं प्रतेक वर्स ब्रिद ब्यक्तियों का अंतर राष्टिय दिवस यानि कि International Day of Older Persons कब मनाया जाता है तो ये दिवस हमारा होता है एक अक्टूबर को यानि कि इस प्रशन का आप्शन भी करेक्ट होगा अब दिवस का नाम है ब्रिद ब्यक्तियों का अंतर राष्टिय दिवस तो ये दिवस मुख्य रोप से दो कारणों से मनाया जाता है पहला कारण है कि जो हमारे ब्रिद ब्यक्ति है जाहर सी बात है वह कभी विवा रहे होंगे उस दोरान उन्होंने समाज में कुछ योगदान दिया होगा तो उनके योगदान को चिन्हित करने के लिए यानि कि उनके योगदान को सम्मान देने के लिए इसके अलावा बरती उम्र के साथ साथ उनके जीवन में कौन-कौन से चिनोतिया आएंगी इन सभी के बारे में लोगों को जागरुक करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है और आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा कि अगर आप अपने घर पर रहते हैं और आपके घर पर इस प्रकार के कोई भी बुजुर्ग हो यानि कि दादा दादी या आजपरोस के जो भी बुजुर्ग हो उनके साथ में थोड़ा सा समय आप बैतित जरूर क्या करें काफी जादा अच्छा लगता है अगर आप इस प्रकार से समय को बैतित करते हैं तो थीम इस बार की है ये इस बार की थीम है और युनाइटे निशन जनरल असम्बली के द्वारा 1990 में इसे घुशित किया गया था तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अगला प्रेशन जो की काफी जादा महत्पूर्ण है भारतिय स्पेस एजनसी इसरो ने किस वर्ष सुक्र ग्रह के लिए मिसन सुक्रियान 1 लॉंज करने की घुशना की है हाला कि ओफीसियल नाम इसका सुक्रियान 1 होगा या कुछ और होगा इसके बारे में अभी कनफर्म नहीं बताया गया है इसरो के द्वारा लेकिन इस मिशन की घुशना कर दी गई है कि 2025 में इसरो के द्वारा इस मिशन को लॉंज किया जाएगा तो इस प्रिशन का ऑप्शन D करेक्ट होगा अब परिच्छा के दिश्टकोर से इस टॉपिक से आप से कई प्रकार के प्रिशन पूछे जा सकते है पहला आपको यहाँ पर यह ध्या रखना है कि सुक्रियान मिशन में भारत के इस तरू का सहयोग करेगी फ्रांस की स्पेस एजन्सी CNES यानि की CNES की सहायता से भारत के द्वारा सुक्रियान वन मिशन को लॉंज किया जाएगा जैसे गंगन यान मिशन में हमको थोड़ा बहुत सहयोग दे रहा है फ्रांस इसके अलामा रूस दे रहा है उसके अलामा जो हमारा चंद्रियान थ्री मिशन होगा उसमें जापान सहयोग करेगा उसी प्रकार से यह जो सुक्रियान वन मिशन होगा वीनस प्लानेट के लिए इसमें फ्रांस के द्वारा सहयोग किये जाएगी और इसके अंतरगत इस्तरों के द्वारा सुक्र ग्रह पर सोध के लिए और बिटर लॉंज किये जाने की यौज़ना है हाला कि डीटेल अभी इसके बारे में आना सेस है बात करते हैं यहाँ पर फ्रांस की स्पेस एजनसी की तो ध्यान रखिएगा भारत ने इसके साथ में मिल करके दो मिशन पास्ट में लॉंज किया हुआ है एक तो आपका है मेगा टॉपिकस और दूसरा है स्थरल तो ये प्रशन अलरड़ी पूछा जा चुका है कि इसरो ने किसके साथ में इस मिशन को लॉंज किया था तो मेगा टॉपिकस और दूसरा हमारा है स्थरल बाकि इसरो की बात करते हैं तो अस्थापना 15 अगस्त उनीश स्थर को हुई थी मुख्याला है बेंगलूरू में और अध्धच इसके है के सिवन आईए हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं बीनस प्लानेट के बारे में तो ये आप देखेंगे सन है उसके बाद में हमारा आता है मरकरी और फिर यहाँ पर है बीनस तो बीनस के उपर यहाँ पर मिशन गेजा जाएगा इसरो के द्वारा फ्रांस के सहयोग से और कुछ समय पहले ही मैंने आपको बताया था कि बीनस प्लानेट के उपर फॉस्पीन नाम की जो गैस है उसके बारे में खोज की गई थी सोध करताओं के द्वारा अगला प्रेशन है प्रतेक वर्ष अंतर राष्टे काफी दिवस कब मनाया जाता है तो ये दिवस हमारा होता है प्रतेक वर्ष एक अक्टूबर को इस प्रेशन का आप्शन ए करेक्ट होगा तो जो भी लोग कौफी के व्योसाय में लगे हुए है उन सभी लोगों के योगदान को चिन्हित करने के लिए अंतर राष्टे काफी दिवस प्रतेक वर्ष एक अक्टूबर को मनाया जाता है और अंतर राष्टे काफी संक के द्वारा 2015 में इस दिवस को मनाया जाने की घोशना की गयी थी कॉफी की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये काफी ज़्यादा कीजों में आपकी help भी करता है जैसे की vitamin B जिसे हम लोग riboflavin नाम से जानते हैं उसका ये बहुत अच्छा स्थान है और काफी की बात करते हैं तो हमारे देश में करनाटक में सबसे ज़्यादा काफी का उत्पादन होता है लगभग 71% केरल है दूसरे अस्थान पे और तमिल लाडू हमारे देश में काफी के उत्पादन में तीसरे अस्थान पे है कॉफी वोर्ट इंडिया भी है हमारे यहां पर जिसका मुख्याले आपको मिल जागा बंगलूरू में यह आपको यहां पर ध्यानतना है खेल मंतरी किरण रिजजु द्वारा किस सहर में भारतिय खेल प्राधिकरण का नया लोगो लॉंग किया गया तो यह लॉंग किया गया है दिल्ली में तो इस प्रेशन का आप्शन भी करेक्ट होगा भारतिय खेल प्राधिकरण यानि की बात हो रही है Sports Authority of India की और Sports Authority of India का जो नया लोगो है इसे लॉंग किया गया है हमारे खेल मंतरी किरण रिजजु जु के द्वारा तो ध्यान रखेगा खेल Authority of India की अस्तापना 1984 में हुई थी महा निदेशक इसके हैं संदीप प्रधान तो यह आप इसके नए लोगों को देख सकते हैं यहाँ पर एक flying image है यानि कि जैसे इंसान कोई उड़ रहा हो और इसमें हमारे तिरंगे को भी सामिल किया गया है तो ध्यान रखेगा image को थोड़ा सा कि एक उड़ता हुआ बंदा यहाँ पर है और इसके सार सा तिरंगे को भी सामिल किया गया है हाल ही में किस bank ने IBE note green tech पहल की सुरुवात की है तो इसकी सुरुवात की है Indian bank ने यानि कि इस question का option C correct होगा IBE note पहल है क्या तो इसके अंतरगत Indian bank के द्वारा अब भी अब जो उसके कारे होंगे उनमें कागज का प्रयोग कम से कम करने की कोसिस की जाएगी यानि कि bank के द्वारा यहां पर digital होने की तरफ बढ़ने के लिए इस पहल की सुरुवात की गई है और इसके लिए Indian bank ने Microsoft office का जो share point है उसके साथ में एक समझोता भी किया है Indian bank के बारे में आपको यह ध्यार रखना है कि साधनिक छित्र का हमारे यहां का bank है पंदरा अगस्त 1907 को अस्थापना होई थी मुख्याले आपको चिन्नाई में मिल जाएगा MD of CEO हैं पदमजा चुंदरू भारत की अगनी कुल कॉस्मॉस ने किस देश की Alaska Aerospace Corporation के साथ अगनी बॉर्ण राकेट के लांग के लिए समझोता किया है तो यह समझोता किया है इन्होंने अमेरिका की Alaska Aerospace Corporation के साथ में तो इस प्रशन का option B correct होगा अब आपको यह ध्यां रखना है कि यह जो हमारी कंपनी है यानि कि इस टायटप है छोटा सा अगनी कुल कॉस्मॉस यह IIT मदरास से जुड़ी हुई है यानि कि IIT मदरास की यह एक इस टायटप है और इन्होंने अमेरिका की जो कंपनी है Alaska Aerospace Corporation इसके साथ में समझोता किया है और इसके अंतरगत यह लोग Alaska में इस्थित Pacific Space Port Complex Alaska से इस rocket को launch करेंगे रोकेट कौसा है अगनी बांट रोकेट तो ध्यान रखेगा यह एक प्रकार का रोकेट है छोटा रोकेट है और इससे लो अर्थ और्बेट में यानि कि 700 किलोमेटर की उचाई तक 100 किलोग्राम पे रोड को भेजा जा सकता है तो यह आपके लिए महत्मूर्ण प्रश्न हो सकता है किस राज की सरकार ने चात्रों को अरुण डोरं बुरोव अवार्ड 2020 प्रतान किये तो थोड़ा सा इसका नाम अटपटा है अनन डोरं बुरोव अवार्ड 2020 तो यह दिया है असं राज की सरकार ने इस प्रश्न का आप्शन भी करेक्त होगा तो असम के CM कौन है? सरबानन्दा सुनवाल जी और इनी के द्वारा जिन चात्रों ने दसवी में 75% या उससे ज़ादा अंक प्राप किये थे उन सभी को ये अवार्ड दिया गया है तो कुल मिला करके राज के 16,944 चात्रों को ये पुरसकार मिला है अब इस पुरसकार के अंतरगत मिला क्या है चात्रों को? तो इसके अंतरगत चात्रों को 20,000 रुपए दिये गए हैं जिससे वह लोग लेप्टाप खरीज सके और लेप्टाप खरीद करके जो अच्छी अच्छी मूवे रिलीज होती है जो टेली ग्राम पर आपको मिल जाती है उन सभी मूवीज को यहाँ पर देख सके अब मूवीज की बात मैं इसलिए करूँगा क्योंकि हमारे उत्तरग देश की सरकार के द्वारा भी बहुत सारे लेप्टाप वित्रित किये गए थे वैसा आप उसका योज कर सकते है असंद से सम्मंदित कुछ अन्ने चीज़े भी आपके सामने यहाँ पर लिखी होई है आईे थोड़ा सा रिवायच कर लेते है गरीब परिवारों को बित्य साहता देने के लिए अरुणोदय योजना यहां पर लौंग की गई टेरी के द्वारा यानि किद्धा एनर्जी रिसर्च इंसिट्यूट के द्वारा गुहावटी सहर में बाठ पूर्वानुमान चेतावनी प्रणाली लगाई गई ब्रह्मपुत्र नदी पर भारत के सबसे बड़े नदी रुवे का उधगाटन किया गया ससस्तरबल अधनियम 1958 को यहाँ पच्छे माह के लिए बढ़ा दिया गया है एक भारत स्त्रेष्ट भारत में राजिस्थान के साथ में इसको टैग किया गया है स्वामी विवेकानन इवा ससत्तिकरण योजना पुनालांक कर दी गई है स्टेट बैंक आफ इंडिया के द्वारा महिला आत्म निर्भरता प्रोग्राम की सुरुवात की गई है दिंग पटकई वाइड लैप सेंकुचरी यहां करनेया राष्टिय पार्क बनेगा ऐसा सरकार ने कह दिया है मुख्य मंतरी ग्राम में परिवहन अचोनी योजना सुरु की गई और परेटन संजीवनी योजना के भियां पर सुरुवात की गई है और एक जरूरी चीज वीडियो को आप लोग लाइक करने के साथ साथ सेयर भी जरूर किया करिए मैं आखिर में ये नहीं समझ पाता हूँ कि सब्सक्राइबर के संख्या 4,4,000 के उपर है डेली वीडियो देखने वालों के संख्या मातर 3,000 है तो ऐसा क्यों होता है हाला कि इसके पीछे का रेजियन मैं पता कर रहा हूँ लेकिन मुझे कुछ पता नहीं चला है और कोसिस करिए कि वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा सेयर किया करिए क्योंकि एक वीडियो बनाने में आप समझ लीजिए कि मुझे 5 घंटे लग जाते है तो डेली मैं 5 घंटे का समय देता हूँ current affair के लिए पूरा typing से लेकर के matter search करने से लेकर के सारी चीजे मुझे स्वयम करनी पड़ती है और इसलिए app के उपर कोईज डालना अब मैंने बंद कर दिया है क्योंकि एक घंटा मुझे अत्रिक टाइम वहाँ पर भी देना पड़ता था तो अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार से मैं डेली आपके लिए current affair के बेहतर वीडियो लेकर क्या हूँ तो आपको भी यहाँ पर कोशिस करनी है क्योंकि ताली कभी एक हास से नहीं बसती है कंटन देना मेरा काम है और मैं 100% गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि पूरे यूटूब के उपर सबसे ज़्यादा प्रश्न आपको अगर कहीं से मिलेंगे किसी भी करनेट अफेर के वीडियो से तो वे मेरे वीडियो से होंगे ये मैं आपको गारंटी के साथ में कह सकता हूँ तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ सेर भी जरूर किया करें असल्ब राज की बात हुई है तो राजधानी दिस्पुर में है राजिपाल जगदीस मुखी है, मुखी मंतरी सर्वानन्दा सुनुवाल है, लोग सभा में 14 सीटे है, राज सभा में 7 सीटे है, यहां की विधान सभा में 126 सीटे है, अभी यहां के एक्टिंग नया धीस बनाए गए है, एनके सिंग, अजय लांबा की अस्थान पर, उच्छ चिरांग रीपु, सोनितपुर, देहिंग पटकई, कार्भी एंगलांग, काजी रंगा, यानि की कार्भी एंगलांग, काजी रंगा एक ही एलिफेंट रिजर्ब है, और धन्सरी, लंग डिंग एलिफेंट रिजर्ब भी है आपका असम में, पच्छी भिहारे हां पर आप हाउसिंग डेवलेप्मेंट कंपणी ने किसे अपना ब्राण्ड मेश्डर न्यूग किया है तो यहाँ पर बीसी सियाई के जो अध्यच्छ 49 नंबर के सौरब गांगुली जी जो कि हैं परस्षिम बंगाल से दादा नाम से या बंगाल टाइगर के नाम से भी यह पसिद्ध ह इनी को बंगाल पियरलेस हाउसिंग डेवलेप्मेंट कंपणी ने अपना ब्राण्ड मेश्डर बनाया है तो इस प्रश्ण का ऑप्सन ए करेक्ट होगा इसके अलामा यहाँ पर कई सारे अन्य ब्राण्ड मेश्डर भी अभी बनने हैं और मेरी कोसिज रहेगी कि परसों की जो आपकी वीडियो हो उसमें हम लोग टॉपिक वाइस का इंटरफेर में ब्राण्ड अमश्डर को डिसकस करने हैं कल मैंने आपके लिए दो वीडियो बनाया थे एक तो हमारे मुक्यमंत्री और राजिपाल का वीडियो था एक आपका वीडियो था चर्चित महिलाओं का तो चर्चित महिलाओं वाला वीडियो आप जरूर देखिएगा आज भी मेरी कोशिस रहेगी कि वर्तमान में कौन क्या है हमारे भारत में उसके उपर एक वीडियो और उसके अलामा जो हमारा रवीजन के सरीच चल लई है उसका चौथा वीडियो भी आपको मिल जाए तो क बोट ओप ने द्वैन ब्रावो को बनाया मिंत्रा ने कियारा आडवानी को बनाया प्लेयर जपॉर्ट ने भूनेशर कुमार और इसमर्ति मंधाना को बनाया पेटियम फ़स्ट गेम्स ने सचीन तेंदुलकर को बनाया इमामी ने जोही चावला को बनाया ग्रेट लर्निं पील छित्री को अपना ब्रांद मजडर बनाया था तो ये सारी चीजें भी आपको ध्यारत ने हैं हाल ही में फास्ट पेट्रोल वेशल सिप आई सीजी एस कनकलता वरुआ को इनमें से कहां कमीशन किया गया तो ये प्रशन भी आपके लिए काफी ज़्यादा और इसी की रच्छा के लिए इस प्रकार के पांच फास्ट पेट्रोल वेशल सिप का निर्मार किया गया है गार्डन रीच सिप बिल्डर्स एंड इंजिनरिंग के द्वारा यह एक कमपनी है डिफेंस छेत्र के कमपनी है कोल काता में इसका मुख्याले मिलेगा और इनी के option C correct होगा आपको यह ध्यान रखना है कि जो 5 बनाई जानी थी उनमें से पहली थी ICGS प्रियदर्थनी उसके बाद में पिछले साल मैंने आपको बताया था ICGS एनिवेशन के बारे में, ICGS अमरित कवर के बारे में, ICGS कमला देवी के बारे में और ICGS करकलता बरुआ अब इसको कमィशन कर दिया गया है, इन पांचों के नाम किसके द्वारा इसका निर्मार किया गया है और कहां पर इनको कमीशन किया गया है ये आपको ध्यान रखना है, तो जी, RSC की बात करते हैं तो इसका मुख्याले आपको मिल जाएगा कोलकाता में, किस केंद्री मन्तरी ने, को पहले पता होना चाहिए क्या है ये पहल तो असीम का पूरा नाम है Ambedkar Social Innovation and Inclusion Mission ये इसका पूरा नाम है तो अब आपके मन में आएगा कि इस मिँशन के अंतरगत किया क्या जाएगा तो ध्यान रखेगा कि ये जो हमारी पहल है वह SC community के छात्रों के लिए शुरू की गई है यानि कि जो हमारे serial caste यानि कि अनुसूची जाद के लोग हैं उनके लिए इसकी सुरुवात की गई है इसके अंतरगत किया क्या जाएगा तो जो भी उच्छ सिच्छा संस्थार में पढ़ने वाले SC category के छात्र हैं उन सभी छात्रों के बीच नवाचार और entrepreneurship की भावना को बढ़ावा देने के लिए यानि कि उनके भीतर भी innovation की भावना, entrepreneurship की भावना आये इसको डबलब करने के लिए इस प्रोग्राम की सुरुवात की गई है अब आपके मन में ये भी आ सकता है कि अब इसके अंतरगत होगा क्या, तो ध्यान रखिएगा अगले चार वर्सों में इस योजना की अंतरगत एक हजार इवावन का चैन किया जाएगा और अगर उनके पास में कोई बढ़िया श्टायट अप के लिए आइडिया होंगे तो उस आइडिया के तहट तीन वर्सों में तीस लाख रुपए की सहायता दी जाएगी जिससे वे अपने स्टायट अप को ग्रो कर सकें तो ये मुक्यरोब से असीम पहल का उद्देश्य है और आपको ध्यार रखना है कि 2014-15 में केंदर सरकार के द्वारा एक योजना सुरू की गई थी एसी केटेगरी के लोगों के लिए योजना का नाम था बेंचर कैपिटल फंड फॉर सिड्यूल कास्ट और इसी के अंतरगत इस योजना के लिए धन को मुहिया कराया जाएगा एमनेश्टी इंटरनेशनल जो की हाल ही में सुर्खियों में है इसका मुख्याले कहां परिस्थित है तो इसका मुख्याले आपको मिल जाएगा लंदन में इस प्रश्ण का option D correct होगा तो लंदन का जब भी नाम आए तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो Commonwealth of Nations है उसका भी मुख्याले यही पर मिलेगा International Maritime Organization का भी मुख्याले आपको मिल जाएगा लंदन में तो ये आपको ध्यान रखना है अब सवाल ये उठता है कि Amnesty International हाल ही में सुर्ख्यों में है क्यों दरसल मामला ये हुआ कि 10 सितंबर को हमारे देश में जो किंद्र सरकार है उसके द्वारा Amnesty International इंडिया के जो भी यहाँ पर bank account थे उन सभी account को freeze कर दिया गया यानि कि अब ये संस्था अपने bank account से लेन देन नहीं कर सकती है और इसके पीछे सरकार के द्वारा ये तरक दिया गया कि ये जो Amnesty International नाम की संस्था है इसके द्वारा कुछ अज्यात सोर्सों से धन लिया जाता है ये एक प्रकार की NGO है और NGO क्या होती है जो एक ऐसी संगठन होती है जो कि बिना सरकार के मदद की लोगों की मदद करती है तो ऐसे संगठन को हम लोग कहतें NGO अब जाहिर सी बात है लोगों की अगर आप मदद कर रहे हैं तो आपको चाहिए पैसा क्या चाहिए आपको चाहिए पैसा तो ये पैसा बहुत सारे लोगों के द्वारा दिया जाता है तो Amnesty International को बाहर से कुछ पैसा मिला था जिसके बारे में इन्होंने सही से जानकारी नहीं दी और इसी कारण से सरकार के द्वारा इनके एकाउंट को फेज कर दिया गया तो Amnesty International वाले भी यहाँ पर गुसा गये थोड़ा सा और इन्होंने कहा कि अब हम लोग भारत में काम ही नहीं करेंगे तो भारत सरकार ने कहा निकल यहाँ से निकल तो Amnesty International अब निकलने के लिए तयार हो गई है हमारे देश में तो यह है पूरा मामला कि Amnesty International ने अपना संचालन भारत में बंद कर दिया गया है जुलाई 1961 में इसके स्थापना होई थी मुख्याले जैसा कि मैंने आपको बता दिया लंदन में ही है और यह एक बहुत प्रतिष्ठित संस्थान है मानवा अधिकारों और अभ्यक्ति की सुथनता के लिए पूरी दुनिया में यह संगठन कारे करता है और इसी के लिए 1977 में इसको नोबल संति पुरस्कार और 1978 में UN के द्वार एक अवार्ड से इसको सम्मानित किया गया था आखरी प्रस्ट में अंतर राष्टे T20 क्रिकेट में एक बिकट कीपर के तौर पर सबसे ज़्यादा बल्ले वाजों को आउट करने का नया रिकार्ड किसने बनाया है तो ये प्रस्ट में काफी ज़्यादा महत्पूर है ध्याव केगा आश्टेलिया की महिला खिलाडी एलिसा हीली ने एक बिकट कीपर के तौर पर अंतर राष्टे T20 क्रिकेट में सबसे ज़्यादा सिकार करने का रिकार्ड बना लिया है अब सिकार का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमारा बिकट कीपर होता है उसके द्वारा खिलाडियों को दो प्रकार से आउट किया जाता है एक तो वह बिकट के पीछे कैश करके खिलाडियों को आउट करता है और दूसरा वह बिकट जो हमारे बल्लेबाज होते हैं उनको स्टंप करके आउट करता है तो ये दो तरीके होते हैं तो आश्टिलिया की जो खिलाडी है एलिसा हिली इन्हों ने हमारे देश के कप्तान महेंदर सिंग धोनी का रिकॉर्ड तोर दिया महेंदर सिंग धोनी के पास में T20 में कुल 91 बनने बाजो को आउट करने का रिकॉर्ड था और अब New Zealand के विरुद जो स्रीज हो रही है उस स्रीज के दोरान एलिसा हिली ने महेंदर सिंग धोनी की इस रिकॉर्ड को तोर दिया है तो आई हो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा चलिए कुछ अन्यमहत पूर्ण चीजे जान लेते हैं तो दो दिवस हम लोगों ने शुरुवात में डिसकस कर लिए एक अक्टोबर को एक अक्टोबर को एक दिवस और होता है जिसका नामक बिस्सो साकहारी दिवस यानि कि World Vegetarian Day ये भी आपका होता है एक अक्टोबर को फिर आपको याद अकना है सेख नवाफ अल एहमद अब कुवेट के नए अमीर बन गए है अमीर का मतलब यहाँ पर धनी नहीं है रिच नहीं है इसका मतलब है एक राश्पती प्रकार का पद तो सेख सबाफ अल एहमद यहां के अभी तक अमीर थे जिनका अभी सितंबर लाश्ट में निधन हो गया तो उसके बाद में सेख नवाफ अल एहमद यहां के नए अमीर बने है आरग याई ने डीके कस्चप को धन लच्चमी बैंक के बोर्ड में नियूक कर दिया है बीएसी बात उरिये बॉमबे इस्ताक एक्सेल की तो इसने छोटे और मद्यम उद्योगों यानि कि जो हमारे देश में MSE है उनको सक्त बनाने के लिए S-Bank के साथ में समझोता किया है और युनेस्को के द्वारा आश्टिया की राध्धनी बियना को समावेसी आवास नीती के लिए स्मार्ट सिटी पुरसकार से सम्मानित किया गया है तो ये सारी चीज़ें भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखने है और आज के वीडियो से आपके लिए प्रेशन है बिसाल ग्रेट रेट स्पोर्ट किस ग्रह से सम्मंधित है पाकिस्तान की संसत का नाम क्या है रूस के दोरा विक्सित इकोलोजिकली तोर पर विक्सित क्लीन रॉकेट का नाम क्या है अंतरिच में साधी करने वाले पहले वेक्थी कौन है अब ये प्रेशन भी पूछा गया है आप मत कहिएगा कि मैंने ऐसे ही ले लिया है ये प्रेशन भी पूछा जा चुका है अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको दिखा भी दूँगा और आकरी प्रेशन है मोतियों के सहर के नाम से कौन सा हमारे देश में प्रसिद्ध सहर है तो इन प्रेशनों के उत्तर आपको नीचे कमेंट में देने हैं बाकी वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी दे सकते हैं या फिर अगर आप चाहते हैं कि वीडियो में मैं को सुधार करूँ कुछ आपको कम्या लगती हैं तो आप बिल्कुल सतंत रहो करके अपने सब्दों में जैसा भी आप चाहें वैसा नीचे कमेंट करके भी बता सकते हैं थांक्स पर वाचिंग जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी बढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत